श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? स्वस्थ और सुरक्षित होंगे, सुखी और संपन्न होंगे। दोस्तों, आज के समय में, इस आधुनिक समय में बहुत बड़ी समस्या है ये कि विवाह के बहुत सालों बाद तक भी संतान नहीं होती। एक कारण इसमें हमारे पर्यावरण का है, जो दूषित वातावरण हो गया है। एक कारण तो वह है ही, साथ ही करियर के प्रति सजग बच्चे अपनी उम्र बढ़ा लेते हैं, उसके बाद संतान उत्पत्ति में मुश्किल आती है, परेशानी आती है। यदि आपके आसपास कोई ऐसा दम दंपत्ति है कि जिसके यहाँ बच्चा नहीं हो, या आपके परिवार में ऐसा कोई व्यक्ति है जिनके यहाँ संतान नहीं है, तो मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ एक छोटा सा उपाय शेयर कर रही हूँ। आप अवश्य इस उपाय को करके देखें। आप किसी भी शुक्ल पक्ष के सोमवार के दिन आप शिवालय जाएं और किसी ने पहले से यदि उस पर शिवालय में अक्सर लोग चावल चढ़ाते हैं, अक्षत भोलेनाथ के ऊपर, आप यदि अक्षत चढ़े हुए हैं, आप शिवालय दर्शन करने जाते हैं, जल चढ़ाने जाते हैं, जो भी समर्पित करने जाते हैं, आपको किसी से पहले से नहीं बोल के रखना कि आप अक्षत चढ़ा दीजिए या आपको भी नहीं चढ़ाना, आपके वाले अक्षत नहीं काम आएंगे। जो किसी ने पहले से अनजाने में आपको चढ़े हुए अक्षत मिल जाते हैं भोलेनाथ पर, आप वह अक्षत उठा लाएं चढ़े हुए, और जितने दाने मिले, चार पांच दाने, आठ दस दाने, उसे लाकर आप घर में दूध में मिला लें, मिक्स कर लें थोड़ा सा। वैसे भी पानी में गलने के बाद वह अपने आप पिसने लगते हैं। आप उसे दूध में मिलाकर और खा लें, शक्कर मिलाकर खा लें, खीर टाइप। उसे गर्म नहीं करना, आप गर्म दूध में डालकर और मिक्स करके खा सकते हैं। आठ दस दाने गर्म दूध में मिक्स करके और शक्कर डाल के खाने में कोई ऐसा अलग स्वाद नहीं लगता, कर सकते हैं। जिस भी दंपति को बच्चे नहीं हैं, आप उसे ये खिला दें। ऐसा आप जितने सोमवार आप कर सकते हैं करें। और आपको यह बात मैं फिर से बता दूं कि आपको अचानक से चावल मिलना चाहिए चढ़े हुए। आप किसी से बोल के नहीं चढ़वा सकते, ना ही आपके चढ़े हुए चावल काम आएंगे। आप यह कार्य करें। आपको शुक्ल पक्ष के सोमवार से शुरू करना है। आप एक सोमवार भी कर लेते हैं और जब अपना दाम्पत्य जीवन का आप निभाते हैं, आप देखना आपके यहाँ जल्दी ही तीन महीने के अंदर आपको अच्छी खबर मिलेगी, पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। आप करके देखें श्रद्धा के साथ, विश्वास के साथ। आप पर और आपके पूरे परिवार पर भोलेनाथ की कृपा बनी रहे। ओम नमः शिवाय।